तो दोस्तों वीडियो में बात करेंगे, यहाँ पर मैंने पचास हज़ार रुपया लगा करके scalping किया हुआ है, ठीक है। इस समय मैं scalping कर रहा हूँ, scalping का वीडियो आप सभी के लिए आ रहा है। देखिए, मैंने बहुत लोग कमेंट करते हैं, बहुत लोग मैसेज करते हैं, बहुत लोग भाई यहाँ पर मेल भी डालते हैं कि सर हम प्रॉफिट तो बनाते हैं लेकिन हमारा सारा प्रॉफिट लॉस में बदल जाता है बार बार ट्रेड करके। देखिए दिक्कत क्या होती है ना, जैसे अगर कम टाइम में आपको पैसा मिल जाए, जैसे मैं ट्रेड कर रहा हूँ, ठीक है, कभी कभी सेकेंडों में, कभी कभी एक मिनट में पैसा आ जा रहा है, भाई लोग उसको मतलब ना समझ नहीं पा रहे हैं कि इतना कम टाइम में पैसा आ जा रहा है तो फिर उसको क्या कर रहे हैं, बार बार ट्रेड करके गंवा दे रहे हैं। ऐसा गलती नहीं करना देखिए, ठीक है। ये सही बात है कि मार्केट में फास्ट पैसा बनता है, लेकिन आपको पैसा बनने के बाद में मार्केट छोड़ देना है। फिर मार्केट में यानी कि बैठ करके स्क्रीन के सामने यहाँ पे देखो ताको भाई, फिर मार्केट बुला लेगा। ये स्टार्टिंग टाइम पे बहुत दिक्कत होती है, जब आप एक्सपर्ट बन जाएंगे भाई तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। मैं तो बोलता हूँ सिर्फ एक ही ट्रेड करिए, दो तीन महीना प्रैक्टिस करिए ट्रेड पे, बहुत अच्छा समझिए आपका रिस्क रिवार्ड रेशियो हो जाएगा। और बहुत सारी चीज़ें देखिए समझना पड़ता है, चार्ट को देख करके कहाँ पे एंट्री बनाना है कहाँ पे नहीं, ये सारा चीज़ मैं आपको समझाता हूँ। तो यहाँ पे पचास हज़ार रुपया लगा करके मैंने ट्रेड किया हुआ है। जो प्रॉब्लम देखिए है सबका, ठीक है, मतलब कि सर आ, मेरा पैसा मतलब जो हम बना रहे हैं मार्केट से वो पूरा लास्ट में लॉस में चला जा रहा है तीन साढ़े तीन बजे के आसपास तक। तो देखिए ये गलती मत करिए, अपना टाइम पहले सेट करिए कि आपको मतलब कौन से टाइम पे ट्रेड करना है। जैसे स्टार्टिंग में हो गया नौ बजे से मार्केट नौ पंद्रह पे स्टार्ट होता है, तो नौ पंद्रह ग्यारह के बीच में ट्रेड कर लिया करिए, या फिर एक से तीन के बीच में, साढ़े तीन मतलब वही, इसके बीच में अपना ट्रेड का टाइम फिक्स करिए कि हमें कौन से टाइम पे मतलब ट्रेड करना है। आप स्टार्टिंग टाइम पे ये काम करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और उसी टाइम पे मतलब आप क्या करिए, अपना फिक्स टाइम बना लीजिए, उसी में बस ट्रेड करिए। उसके बाद क्या है आपका देखिए धीरे धीरे क्या होगा, अकाउंट ग्रो होना चालू हो जाएगा। तो यहाँ पे चलिए देखते हैं हम पचास हज़ार रुपये लगा करके कैसे ट्रेड किए हैं, scalping किए हैं, कितने कम टाइम में कितना अच्छा अमाउंट जनरेट हुआ है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आपको नहीं जानते, मेरा नाम महेंद्र, आप देख रहे हैं अपना चैनल Daily Help Trading. चलिए वीडियो को पूरा फाइनली स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों आ गए हैं अपने डीमेट अकाउंट में, ये Upstox का अकाउंट है, अगर ओपन करना है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से ओपन कर सकते हैं। देखिए नौ बज के पंद्रह मिनट हो रहा है, ऊपर टाइम आपको दिखेगा। तो चलिए यहाँ पे एक कॉल में एंट्री बनाते हैं bank nifty में, ठीक है। तो यहाँ पर एक कॉल में एंट्री बनाने का ट्राई करते हैं, बस थोड़ा सा मार्केट हम देख रहे हैं, बाकी अभी सारा चीज़ आपको समझा देंगे। तो यहाँ पर देखेंगे छियालीस हज़ार के कॉल में यहाँ पे एंट्री बनाते हैं। जो क्वान्टिटी लेंगे यहाँ पे डेढ़ सौ क्वान्टिटी लेंगे, एक सौ पचास, और जो हम लोग का पैसा लगने वाला है करीब पचास हज़ार यहाँ पे लगने वाला है। तो चलिए फटाफट क्या करते हैं, scalping में हम पहले इंटर हो जाते हैं, फिर उसके बाद में सारा चीज़ आपको समझा देखते हैं कितना प्रॉफिट यहाँ पे क्या मिलता है, कैसे सारा चीज़ यहाँ पे सब समझा देंगे। तो फाइनली यहाँ पे हम लोग एंटर हो चुके हैं भाई। एंटर होते देखते हैं यहाँ करीब हज़ार रुपये का आसपास प्रॉफिट दिखा। देखिए scalping का फंडा यही है, ठीक है। यहाँ पे चौदह सौ पंद्रह सौ तुरंत लेते ही, मतलब आप सोचिए मतलब अभी कितना बज रहा है, नौ बज के सोलह मिनट हो रहा है यहाँ पे। आप देखिए ट्रेड किए भाई, सीधा पंद्रह सौ का प्रॉफिट दिखा, डेढ़ सौ क्वान्टिटी है। तो यहाँ पर पचास हज़ार रुपये लगा हुआ है हम लोग का। देखते हैं जितना ज़्यादा ज़्यादा यहाँ पैसा मिलेगा उतना ज़्यादा ज़्यादा लेने का ट्राई करेंगे। scalping का फंडा देखिए ये होता है, आपको वेट नहीं करना है, रनिंग कैंडल में एंट्री बनानी पड़ती है। रनिंग कैंडल में एंट्री लेकिन प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ में एंट्री बनाना होता है। ये नहीं कि एंट्री बना लिए आपका एसएल का पता ही नहीं है तो आप ज़्यादा लॉस करोगे।
तो यहाँ पर देखिए हमारा जो भी प्रॉफिट मिलेगा हम फटाफट बुक करने का ट्राई करेंगे, ज़्यादा वेट यहाँ पे नहीं करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा मिलेगा प्रॉफिट उतना बुक करने का ट्राई करेंगे। तो मोमेंटम यहाँ पे दिख रहा है काफ़ी अच्छा हमें और कैंडल काफ़ी अच्छा bank nifty का इस समय बन रहा है यार, काफ़ी प्यारा कैंडल और करीब तीन हज़ार के आसपास प्रॉफिट में। सोचिए यहाँ पे दो हज़ार तीन हज़ार चले गए, कितना हो गया नौ सत्रह टाइम इस समय देख रहे हैं, टाइम के ऊपर ध्यान दीजिए। तो यहाँ पर हम लोग क्या है कि तीन हज़ार के आसपास यहाँ पे चल रहे हैं, पच्चीस सौ। चलिए कैंडल मोमेंटम काफ़ी अच्छा है, अट्ठाईस सौ, तीन हज़ार के ऊपर भाई प्रॉफिट दिखा यहाँ पे, चौंतीस सौ, पैंतीस सौ, चौंतीस सौ के आसपास में यहाँ पे दिखा। चलिए भाई चौंतीस सौ अट्ठानवे अब प्रॉफिट यहाँ बुक करते हैं, जो भी मिलेगा उसको हम पहले कवर करते हैं, अपने अंदर लेने का ट्राई करते हैं, पहले प्रॉफिट को बुक करते हैं। फाइनली यहाँ पे हम लोग प्रॉफिट को बुक कर चुके हैं और देखिए छब्बीस सौ सत्तानवे मतलब सत्ताईस रुपये यहाँ पे प्रॉफिट मिला, कोई दिक्कत नहीं, सही है। यहाँ पे देखिए जो हम लोग का ट्रेड हुआ है, चलिए अब टाइम के ऊपर बात करते हैं कितने टाइम में हुआ है, उसको थोड़ा यहाँ पे देखते हैं कि scalping का फंडा क्या होता है, किस तरीके से करते हैं। तो क्लिक करेंगे ऑर्डर पे, तो ऑर्डर पे क्लिक करने के बाद में हम आएंगे अपने सिस्टम पे, यहाँ पे दिखाएंगे। देखिए जो हम लोग का बाइंग हुआ है कंप्लीट वो नौ बज के सोलह सोलह मिनट छः सेकंड पे और सेलिंग नौ बज के सत्रह मिनट तीस सेकंड पे हुआ है। तो यहाँ पर देखेंगे करीब एक मिनट छत्तीस सेकंड में हमारा प्रॉफिट बुक हुआ है। सिर्फ सोचिए ट्रेड कितने टाइम का था, एक मिनट छत्तीस सेकंड में पैसा मिल गया। अब यहाँ पे हम लोग का प्रॉफिट जो बुक हुआ है वो प्रॉफिट टोटली आपने देखा यहाँ पे सत्ताईस रुपये बुक हुआ है। चलिए अब चार्ट पे समझाते हैं क्या आपको देख करके मैंने एंट्री बनाया, पूरा ध्यान से समझना, आपको बहुत सारी लर्निंग इसमें मिलने वाला है।
तो चलिए दोस्तों अब समझते हैं लॉजिक क्या था ट्रेड करने के पीछे का मेरा, जो मैंने यहाँ पे scalping किया है, क्या देख करके मैंने scalping किया है। देखिए ये bank nifty का फ्यूचर का चार्ट है। जब भी मैं काम करता हूँ bank nifty में फ्यूचर देखता हूँ, यहाँ पर मेरा एक्यूरेसी समझिए एट्टी प्लस है, ठीक है, एट्टी परसेंट के प्लस है और इसलिए मैं क्या करता हूँ, मैं फ्यूचर ज़्यादा देखता हूँ। देखिए यहाँ पर क्या हुआ है मार्केट, देखिए ये एक क्या है, यहाँ पर देखेंगे रेजिस्टेंस है, मतलब मार्केट क्या हो रहा है, बार बार आप देखेंगे मार्केट क्या था कल, कल के दिन इसी एरिया मतलब नीचे था, ठीक है, मतलब यहीं से नीचे यहीं से नीचे करके ऊपर नहीं जा रहा था। आज क्या हुआ है, आज देखेंगे मार्केट स्टार्ट ही यहीं से हुआ है, ठीक है, यहीं से स्टार्ट हुआ। इसके ऊपर थोड़ा सा कॉन्फिडेंस तो आ गया कि भाई यहाँ पर तो एक एंट्री बन सकती है। तो यहाँ पर देखेंगे जैसे ही मार्केट यहाँ पे ये रनिंग कैंडल, ठीक है, ये पाँच मिनट टाइम फ्रेम कैंडल है, ये जैसे ही ऊपर समझिए निकल निकलने लग गया और यहाँ पे सपोर्ट देख करके मैंने इसी रनिंग कैंडल में समझिए एंट्री बनाया और इसी रनिंग कैंडल मैंने प्रॉफिट बुक करके निकल गया। अब बहुत लोगों को लगेगा सर कि यहाँ पर जो एंट्री बना हुआ था वो किस बेस पे बना था। देखिए बेस यही है कि एक ये सपोर्ट है, ठीक है, ये सपोर्ट बन गया है अब, क्योंकि ये रेजिस्टेंस था कल के दिन में, ये कल के दिन में रेजिस्टेंस था, आज क्या हुआ ये सपोर्ट बन गया है। यहीं पर देखेंगे सपोर्ट लगे, मार्केट जैसे ही ऊपर हुआ है सीधा मतलब मार्केट इतनी बड़ी कैंडल आ गई। जनरली मतलब स्टार्टिंग टाइम पे ऐसा होता है कि जब भी सपोर्ट पे देखेंगे ना एक बड़ी कैंडल आ जाती है, अगर रेजिस्टेंस के नीचे खुलती है तो फिर यहाँ पे क्या होता है एक बड़ी कैंडल नीचे साइड में आती है, ठीक है।
तो यहाँ पर क्या हुआ है, ये जो सपोर्ट लगा है, इस सपोर्ट को देख करके मार्केट देखिए कैंडल यहीं से स्टार्ट हुआ है, यहीं से देखें कैंडल यहीं से स्टार्ट हुआ है, मार्केट एक बार भी नीचे नहीं आया है। तो थोड़ा सा मैंने वेट किया, जैसे ही कैंडल थोड़ा सा ऊपर गया तो अभी लग कंफर्म हो गया कि यार ये नीचे नहीं आ रहा है, अब मतलब ये ऊपर यहाँ से जा सकता है थोड़ा सा। तो यहाँ पर बस वही देख रहे हैं मैंने एंट्री बनाया। इसको देखिए क्या बोलते हैं पता है, ये प्रॉपर लर्निंग जो होती है ना, ये बहुत टाइम के बाद में आती है। अब देखिए क्या हुआ है, आगे देखेंगे मार्केट यहाँ पे ऐसे लाइन ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। अब क्या हुआ है, यहाँ सपोर्ट लेके ऊपर गया, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पर देखेंगे ये हाफ कैंडल जो यहाँ पे है इसका रिटेस्ट किया हुआ है, फिर यहाँ से ऊपर चला गया। फिर इसके बाद क्या हुआ है, मार्केट देखेंगे यहाँ पे एक यम पैटर्न बना है, ठीक है, ऐसे देखेंगे तो आपको यम पैटर्न दिखेगा। मार्केट फिर क्या है, यहाँ से नीचे, यहाँ पे जो ये सपोर्ट है, ये देखिए ये सपोर्ट लेने यहाँ पे आ गया है। सपोर्ट लेकर के यहाँ पे क्या है, डब्लू पैटर्न बना करके मार्केट देखेंगे यहाँ पर अब ऊपर जा रहा है, ठीक है। अभी क्या है, ये एक यहाँ पे ऐसे करके लाइन ड्रॉ कर देंगे, मतलब क्या हो गया, ये ये हो गया भैया आपका ये ट्रेंड लाइन, ठीक है, मतलब मार्केट इसके नीचे जैसे इसको ब्रेक कर देगा यहाँ पर भी एक बाइंग हो जाएगी। देखिए मैं चार्ट को हमेशा समझाने का ट्राई करता हूँ, मेरा जो तरीका होता है ना, मैं डिफरेंट डिफरेंट तरीके से मैं काम करता हूँ, ठीक है, मेरा एक तरीका नहीं है काम करने का। देखिए प्राइस एक्शन वाले जो होते हैं ना, उनका एक तरीका नहीं होता है, उनका थोड़ा सा सिस्टम अलग होता है। जैसे यहाँ पे सपोर्ट हो गया, ठीक है, ये सपोर्ट हो गया, सपोर्ट के ऊपर बाई हो गया। मैं हमेशा बोलता हूँ सपोर्ट के ऊपर क्या करना है, बाई करना है। जो यार रजिस्टेंस, रजिस्टेंस नीचे क्या करना, सेल करना होता है। तो हम थोड़ा सा अग्रेसिव कभी कभी सेल करते हैं, कभी कभी बाई करते हैं। ये सारी चीज़ें बस आपको एक्सपीरियंस जब हो जाएगा अच्छा खासा तो आप करेंगे। और देखेंगे कितना कम टाइम यहाँ पे अच्छा एक अमाउंट हम लोग का जनरेट हुआ है, जो कि समझिए यहाँ पे छब्बीस सौ सत्तानवे, मतलब करीब सत्ताईस रुपया यहाँ पे मिला हुआ है। तो बहुत अच्छा समझिए हमारा ट्रेड था और बहुत ही कम टाइम में समझिए यहाँ पे हम लोग का ट्रेड ये यहाँ पे कंप्लीट हुआ था। तो बस आज का ट्रेड का पीछे का लॉजिक यही था। और एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, ठीक है, क्या कि यहाँ पर देखेंगे एक ट्रेंड लाइन है ऐसे करके, और ट्रेंड लाइन के ऊपर समझिए यहाँ पे चल रहा है। तो इसको आप एक चीज़ और देख सकते हैं क्या कि भैया ये फ्लैग एंड पोल पैटर्न भी है, ऐसे ऐसे करके फ्लैग एंड पोल पैटर्न में भी इसको देख सकते हैं। इसका ब्रेकआउट आ गया, मार्केट यहाँ इसका जो था टारगेट वो दे करके ये नीचे चला आया। तो ये सारी चीज़ें भाई बस समझना और सीखना है, ठीक है। चार्ट पे सारी चीज़ें होती हैं, मैं यही आपको सब चीज़ बताया हूँ, हर एक चीज़ को इसी तरीके से मैं आपको काम करके दिखाता हूँ और यही रियलिटी होती है मार्केट में।
तो दोस्तों आपने देखा यहाँ पर मैंने पचास हज़ार रुपया लगा दिया, ठीक है भाई, मिनटों में मेरा काम हो गया। पैसा भले दिखा साढ़े तीन हज़ार तक, मिला भले ही हमको कम, कोई दिक्कत नहीं है। scalping का फंडा यही है, आपको एंट्री करना है, निकल जाना है। आपने देखा मैंने रनिंग कैंडल में एंट्री बनाया, उसी कैंडल में मैंने प्रॉफिट बुक करके निकल गया। अब मार्केट कहीं भी जाए, भले जैसे आप सौ रुपये में ले रहे हैं, एक सौ बीस में बेच सेल कर दे रहे हैं, भले वो सौ से दो सौ चला जाए, उससे आपका कोई मतलब है ही नहीं। मैं बोलता हूँ क्या, देखिए बीच का रेंज, ठीक है, जो बीच का रेंज है, इस बीच, बीच का रेंज है,
आप उसमें क्या है ना, उसमें सिर्फ पैसा बनाना सीखिए। जैसे कोई चीज़ स्टॉक 100 से 200 जा रहा है, ठीक है, आप क्या करना है, बस 130 पे खरीदना है, 150, 140 पे सेल कर देना है, बस बात खत्म। वो कहीं भी जाए आपको रिग्रेट नहीं होना है। ये सारा चीज़ आपको धीरे धीरे जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो हर चीज़ आपको समझ में आ जाएगा। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर यार वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिए। फिर मिलता है कुछ इंटरेस्टिंग और लर्निंग पॉइंट साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए सभी को जय सिया राम, जय हिंद, वंदे मातरम।